हेलो ऑल। इस लेक्चर में हम एक फेयोल का प्रिंसिपल कर पढ़ेंगे और वो प्रिंसिपल कौन सा है? वो प्रिंसिपल है Scalar Chain. अब Scalar Chain क्या होती है, Scalar Chain क्या होती है, इसके लिए आपको, आप ये देखो, A B C D E F और जी, ये लोग एक बिजनेस में काम करते हैं, ठीक है। अब इनके आपस में आपको कुछ रिलेशन पता नहीं चल रहा है, ठीक है। यानी कि डी को ये नहीं पता कि उसको अगर काम लेना है तो किससे लेना है, ठीक है। और बी को नहीं पता कि उसको किससे काम लेना है या फिर किसको काम देना है, ठीक है। तो इनका आपस में जो रिलेशन है वो क्लियर नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपस में रिलेशन क्लियर होगा तभी तो पता चलेगा कि कौन किससे काम लेगा और कौन किसको काम देगा, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को अगर हम सॉल्व करें तो क्या करेंगे, हम इस तरीके का एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये जो हमने लाइन ड्रॉ की, ये जो हमने लाइन ड्रॉ की, इससे क्या हो गया, एक रिलेशन क्रिएट हो गया। यानी कि अब बी को पता है कि बी ए से काम लेगा और बी किसको काम देगा, बी डी को काम देगा और ई को काम देगा, ठीक है। और डी को पता चल गया कि डी को काम किससे लेना है, बी से लेना है, और डी को काम करके किसको देना है, बी को देना है, ठीक है। तो अब एफ को पता चल गया कि एफ को सी से काम लेना है और एफ को काम करके सी को सबमिट करना है, और सी को ए से काम लेना है और सी को काम करके ए को सबमिट करना है। तो एक तरीके से इनकी आपस की रिलेशन क्लियर हो गई है। और वो रिलेशन क्या होती है कि काम लेना या ऑर्डर्स देना या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी, कौन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो इस तरीके की ये जो रेड लाइन दिख रही है इसी को बोला जाता है Scalar Chain. और Scalar Chain का एक और नाम क्या है, चेन ऑफ कमांड। कमांड का मतलब ऑर्डर देने वाली चेन, ठीक है। और अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप भी बोलते हैं इसको, और इसको लाइन ऑफ अथॉरिटी भी बोलते हैं। और इसका मोस्ट कॉमन नेम क्या है, Scalar Chain. तो Scalar Chain क्या बताता है, Scalar Chain बताता है कि एक बिजनेस में अलग-अलग लोग किस तरीके से एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इसका मतलब क्या है, कौन किसको ऑर्डर्स देगा और कौन किससे काम लेगा। तो फेयोल ने क्या बोला है इस प्रिंसिपल के अंदर, यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर an organisation consist of superiors and subordinate. Superior और सबऑर्डिनेट मतलब सुपीरियर मतलब सीनियर, सबऑर्डिनेट मतलब जूनियर। तो बी क्या है, बी सबऑर्डिनेट है ए का, ठीक है, लेकिन बी सुपीरियर किसका है, डी का, ठीक है। तो the formal lines of authority from the highest to the lowest ranks are known as scalar chain. तो ये जो इनका आपस में रिलेशन है टॉप टू बॉटम, इसी को बोला जाता है Scalar Chain. और अब पता चल गया कि Scalar Chain क्या होता है, लेकिन फेयोल ने क्या बोला है? According to Fayol, organization should have a chain of authority and communication that runs from top to bottom and should be followed by managers and the subordinates. यानी कि ये जो Scalar Chain है इसको आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, ये फेयोल ने बोला है। ठीक है, जिससे कि क्लैरिटी होगी। अगर किसी को ये नहीं पता कि काम किससे लेना है और काम किसको देना है करने के लिए, तो of course there will be confusion. ठीक है, तो इस तरीके के कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए there should be clear relationship between each and every person in the business. और फेयोल ने क्या बोला है? According to Fayol this chain should not be violated in the normal course of formal communication. तो फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होता है? बिजनेस से रिलेटेड कम्युनिकेशन। फॉर्मल कम्युनिकेशन में क्या क्या आता है कि एक मैनेजर ने अपने सबॉर्डिनेट को काम दिया और उससे रिपोर्ट्स ली, ठीक है, और जो सबॉर्डिनेट्स ने काम से रिलेटेड जो भी सजेशंस हैं और उनके डाउट्स हैं वो सब पूछ रहे हैं मैनेजर से, वो सब फॉर्मल आता है। तो फॉर्मल मतलब काम से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो सब फॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होता है? इनफॉर्मल कम्युनिकेशन आप एक चैप्टर में पढ़ोगे, डायरेक्टिंग चैप्टर में एक सेपरेट टॉपिक है कम्युनिकेशन का, उसके अंदर दो चीज़ें हैं, फॉर्मल कम्युनिकेशन और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। तो फॉर्मल तो पता चल गया आपको काम से रिलेटेड, और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होगा? आप कैंटीन में बैठ के जिस मर्जी से बात कर रहे हो, उसका कोई आपसे कनेक्शन नहीं है, हो सकता है कि किसी दूसरे डिपार्टमेंट का हो, आपकी उससे अच्छी दोस्ती है और काम के अलावा बाकी पर्सनल चीज़ों के बारे में डिस्कशन हो रहा है, हंसी मजाक हो रहा है, तो वो जो कम्युनिकेशन है वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, फॉर्मल कम्युनिकेशन के लिए Scalar Chain को स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए, ये बोला है Henry Fayol ने। अब उसके बाद एक और टॉपिक आता है, Gang Plank. Gang Plank एक क्या है, एक्सेप्शन है Scalar Chain का। ठीक है, और Gang Plank की जरूरत क्या पड़ती है? अब देखो पीछे की जो स्लाइड में क्या लिखा हुआ है कि this chain should not be violated in the normal course, यानी कि नॉर्मल कोर्स मतलब नॉर्मली जो बिजनेस में काम चल रहा है उसमें इस चेन ऑफ कमांड को आप वायलेट नहीं करोगे, ये बोला है फेयोल ने। लेकिन अगर नॉर्मल कोर्स नहीं हुआ, कुछ इमरजेंसी हुई, तब क्या होगा? तब के लिए ये जो कंसेप्ट है Gang Plank की, ये है। ठीक है, Gang Plank में हम क्या है, Scalar Chain को बाईपास कर देते हैं इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर। ठीक है, तो Gang Plank का कंसेप्ट क्या है मैं आपको ये बताता हूँ।
Gang Plank में क्या होता है कि जैसे ए है, ए के नीचे बी है, सी है, बी के नीचे डी है और ई है, ठीक है। और कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो गई, इमरजेंसी सिचुएशन हो गई, सपोज आग लग गई फैक्ट्री के अंदर या बिजनेस के अंदर, ठीक है। तो आग लग गई तो क्या है, क्या आप Scalar Chain को फॉलो करोगे? ठीक है, तो डी के सामने जो नजर आएगा उसको बोल देगा। अगर डी के सामने ए है तो डी डायरेक्टली ए को बता देगा कि इस तरह की इमरजेंसी सिचुएशन है, आप इसको हैंडल करो, ठीक है। तो यानी कि इमरजेंसी सिचुएशन में अगर आप Scalar Chain को फॉलो करोगे तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो यानी कि इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर आप Scalar Chain को बाईपास कर दोगे, ठीक है। तो ये कंसेप्ट क्या है, इमरजेंसी सिचुएशन में Scalar Chain को बाईपास करके आप एक Gang Plank के थ्रू कम्युनिकेट करोगे उन लोगों से जिनसे आपका कोई रिलेशन नहीं है, अगर Scalar Chain को देखा जाए तो। तो अब इसमें देखो, इसको समझो। जैसे ये है आपका एक बिजनेस, ए के नीचे बी और सी है, बी के नीचे डी है, डी के नीचे एफ है, और ए के नीचे यहाँ सी है, और फिर ई है, फिर जी है, ठीक है। अब इमरजेंसी सिचुएशन हो गई और डी को कम्युनिकेट करना है ई को किसी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए। तो क्या करेगा, अगर आप Scalar Chain फॉलो करोगे तो क्या होगा, डी बी को बताएगा, ठीक है, बी ए को बताएगा, ए सी को बताएगा और सी ई को बताएगा। तो अगर इमरजेंसी सिचुएशन है तो आपको नहीं लगता कि डी बी को बताएगा, बी ए को बताएगा, ए सी को बताएगा और फिर सी ई को बताएगा? तो आपको नहीं लगता कि इसमें टाइम लग जाएगा, और इमरजेंसी में क्या है, आपके पास टाइम ही तो नहीं होता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, डी डायरेक्टली कम्युनिकेट कर लेगा ई को, ठीक है। और ये जो डैश डैश लाइन हमने बनाई है ब्राउन कलर में, इसी को बोला जाता है Gang Plank, ठीक है। तो Gang Plank क्या है, एक एक्सेप्शन है Scalar Chain का, क्योंकि Gang Plank क्यों बनाया हमने, इमरजेंसी सिचुएशन के लिए बनाया। अगर हम Gang Plank नहीं बनाएँगे तो डी ई को कैसे कम्युनिकेट करेगा, डी बी को करेगा, बी ए को करेगा, ए सी को करेगा और फिर सी ई को करेगा, उसमें टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर सिचुएशन इमरजेंसी की है तो डी, डी को जरूरत है कि डी ई को डायरेक्ट कम्युनिकेट करे, ठीक है। तो डी ई को डायरेक्ट कम्युनिकेट कैसे करेगा इमरजेंसी सिचुएशन में, वो Gang Plank के थ्रू कम्युनिकेट करेगा। तो Gang Plank का कंसेप्ट आपका यही है। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Scalar chain can be bypassed if the information is of urgent or sensitive nature and following the scalar chain, scalar chain may result in any kind of loss.
तो यहाँ पे देखो Scalar Chain हमने फॉलो नहीं करी, डी ने ई को डायरेक्टली कम्युनिकेट कर लिया। और ऐसा हम कब कर सकते हैं? इमरजेंसी सिचुएशन में, यानी कि अगर इंफॉर्मेशन बहुत अर्जेंट है या फिर सेंसिटिव है। The shortcut made to pass on such information is called gang plank. तो Gang Plank का कंसेप्ट जो है आपका Scalar Chain का जो प्रिंसिपल है उसी के साथ आता है। और Scalar Chain में फेयोल ने क्या बोला है कि आपको Scalar Chain को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है in normal course. Normal course का मतलब जब कोई इमरजेंसी नहीं है, लेकिन अगर आप इमरजेंसी में हो तो आप उस Scalar Chain को बाईपास कर दोगे और कैसे कम्युनिकेट करोगे? आप Gang Plank के थ्रू कम्युनिकेट करोगे। तो इसीलिए Gang Plank को क्या बोला जाता है? Exception of Scalar Chain. तो ये था आपका प्रिंसिपल Scalar Chain और इसका एक्सेप्शन भी आपने देख लिया gang plank. So that is it for this lecture. Thank you.